Hello everyone, welcome back to Parcham. मैं हूं पूजा और आप देख रहे हैं parcham classes. इसके पहले हम एक सीरीज रन कर रहे थे जिसमें इंडियन हिस्टोरिकल फिगर, जो भी इंपॉर्टेंट लीडर या पर्सन या पर्सनालिटीज रहे हैं हमारे एंशिएंट इंडिया में, मिडीवल एंड मॉडर्न इंडिया में, उनकी बायोग्राफी को मैंने कवर किया है। अराउंड 40 ऐसे पर्सन्स को मैंने सेलेक्ट किया था जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और जिनके बारे में जानना भी आपके लिए इंपॉर्टेंट था, ज़रूरी था, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो। तो वो पूरी सीरीज को मैंने तैयार किया था आप लोगों के लिए। प्लेलिस्ट में आपको सारे टॉपिक मिल जाएंगे। आप सभी लोगों को वो सीरीज काफ़ी पसंद आई, आप लोग ने बहुत अप्रिशिएट किया। तो मैं चाहती हूँ कि आज से हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जहां पर हम Governor General of India और उन्होंने अपने टेन्योर में क्या-क्या किया, क्या-क्या रिफॉर्म्स लाए, कौन-कौन से संधियां की, ट्रिटी की, कौन से बैटल उनके समय पे हुए, वो सारी बातों को डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन फ्रेम कर लिया जाता है कि बताइए भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था, या पूछा जाता है कि 1857 के रिवॉल्ट के समय भारत का governor कौन था, भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था, है ना। इस तरीके से कई सारे प्रश्न आपने एग्जाम में डेफिनेटली देखे होंगे। अगर नहीं देखे तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप पीवाईक्यूज लगाइए पिछले कम से कम 5 साल के, तो आपको पता चलेगा कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हमारी जो नई सीरीज है बेसिकली उसमें हम Governor General of India और उनके टेन्योर में हुए गए कामों को डिस्कस करेंगे। तो आज हमारा जो पहला टॉपिक रहने वाला है वो है Lord Warren Hastings. Lord Warren Hastings ने क्या-क्या किया, उनके समय में क्या-क्या चेंजेस हुए, कौन से बैटल हुए, कौन सी ट्रिटी हुई, उनको आज हमें समझना है। आप चाहें तो इस लिस्ट के जरिए भी समझने की कोशिश कर सकते हैं कि वारेन हेस्टिंग का जो समय था वो 1772 से 1785 तक का था। उसके बाद वो वापस इंग्लैंड जाते हैं। इंग्लैंड जाने के बाद उन पे इम्पीचमेंट, महा, महाभियोग जो वहाँ की ब्रिटेन की पार्लियामेंट है उन पे इम्पीचमेंट चलाती है। लगभग 7 ईयर तक उन पे इम्पीचमेंट चलता है, उसके बाद वो नॉट गिल्टी फाइंड होते हैं। ठीक है, तो हमें यहाँ पे बात करनी है Governor General of India Warren Hastings के बारे में, जिनका टेन्योर आप देख सकते हैं 1773, 72 या 73 से 1785 तक रहा है। इनके समय में क्या-क्या हुआ तो हम बात करेंगे रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के बारे में। इसके अलावा फिर पिट्स इंडिया एक्ट आया था 1784 में, रोहिला वॉर हुई थी 1774 में, पहला Maratha war, Anglo Maratha war first वो हुआ था जिसमें आपको treaty of Salbai, treaty of Purandar के बारे में जानकारी मिलती है, सूरत की संधि के बारे में जानकारी मिलती है जो हम देखेंगे। और सेकंड मैसूर वॉर 1780 से 84, ये भी वारेन हेस्टिंग के समय हुआ था। तो वारेन हेस्टिंग के समय में ये इंपॉर्टेंट इवेंट हुए हैं जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, आपको याद रखना। Regulating act, Pitt's India act, Rohilla war, first Anglo Maratha war and second Mysore war. ठीक है, क्लियर? तो इनको हमें समझना है। लेकिन आज की कहानी को समझने से पहले आपको पास्ट की कहानी का भी नॉलेज होना चाहिए, तभी तो आप लिंक कर पाएंगे, चीज़ों को एसोसिएट कर पाएंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 1600 के आसपास जो है वो ब्रिटिश इंडिया कंपनी बनती है और फिर वो भारत आती है। तो British East India company trading करने के लिए, व्यापार करने के लिए भारत आती है और धीरे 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 वो अपनी फैक्ट्रीज को बढ़ाते जाती है और भारत पे रूल करना शुरू कर देती है। तो एक ट्रेडिंग कंपनी किस तरीके से रूलिंग कंपनी में कन्वर्ट हो जाती है, तो आप ये पूरा मॉडर्न इंडिया जब पढ़ेंगे, जिसके सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएंगे, तो आप समझ पाएंगे किस तरीके से एक ट्रेडिंग कंपनी भारत में आके एक रूलिंग बॉडी बन जाती है। इसके अलावा इसकी पावर जब और बढ़ जाती है जब प्लासी का बैटल होता है और बक्सर का बैटल होता है। और आप सभी को पता है जब बक्सर का बैटल होता है और प्लासी का बैटल होता है, तो जब प्लासी का बैटल होता है तो रॉबर्ट क्लाइव होते हैं, और जब बक्सर का बैटल होता है और उसके बाद इलाहाबाद की ट्रिटी होती है, इलाहाबाद की संधि होती है, तो रॉबर्ट क्लाइव को वापस बुलाया जाता है, है ना। ये सब कहानी आप लोगों ने पढ़ी होगी। जो रॉबर्ट क्लाइव थे वो बंगाल के पहले governor बताए जाते हैं। और फिर ऐसा बताया जाता है कि जब वो वापस इंग्लैंड लौटे थे, लंदन लौटे थे वो, तो उनके पास बहुत पैसा था, बहुत अपार संपत्ति थी, लेकिन उनके ऊपर कई सारे चार्जेस लगाए गए थे और वो अपनी उस बेइज्जती को बर्दाश्त नहीं कर पाए, ऐसा बोला जाता है। और जिसके बाद उन्होंने सुसाइड कर लिया था, तो अपने घर में वो, अ, मरे हुए पाए गए थे। तो वो रॉबर्ट क्लाइव की कहानी अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं रॉबर्ट क्लाइव पे भी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी। लेकिन आज हमें बात करनी है वारेन हेस्टिंग के बारे में। तो आप सभी को पता है कि धीरे-धीरे जो कंपनी थी वो भारत के इंटरनल अफेयर में इन्वॉल्व होना शुरू हो गई। ईस्ट इंडिया कंपनी की जो पावर है वो प्लासी के बैटल के बाद बहुत इम्प्रूव हुई और बक्सर के बैटल के बाद, बक्सर का बैटल 1764 में हुआ था, उसके बाद कंपनी को दीवानी राइट्स मिल गए थे। दीवानी राइट्स का मतलब होता है रेवेन्यू कलेक्ट करने का अधिकार, जो टैक्सेस होते हैं ना उसको कलेक्ट करने का अधिकार जो है वो कंपनी को मिल गया था, वो भी कहाँ का, बंगाल, बिहार और उड़ीसा का। ठीक है, तो इस तरीके से इंटरनल अफेयर्स में भी कंपनी ने इन्वॉल्वमेंट शुरू कर दिया था। ठीक है, और जो रॉबर्ट क्लाइव थे उन्होंने डुअल सिस्टम जो डायआर्की है उसकी शुरुआत की थी। अब ये डायआर्की क्या होती है, जो कि रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा शुरू की गई थी, क्योंकि रॉबर्ट क्लाइव जानते थे कि हम एक ट्रेडिंग कंपनी है, हम भारत में ट्रेड करने आए हैं, अगर हम भारत के इंटरनल अफेयर्स में ज़्यादा डायरेक्टली इन्वॉल्व होंगे तो वहाँ से क्राउन जो है या पार्लियामेंट जो है ब्रिटेन की वो हम पे ऑब्जेक्शन उठाएगी, इसलिए यहाँ पे डायआर्की या डुअल सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था रॉबर्ट क्लाइव ने। ठीक है, ये चीज़ें। तो डुअल गवर्नमेंट क्या होती है जो बंगाल में इंट्रोड्यूस की गई थी रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा। सो ये डुअल गवर्नमेंट जो इंट्रोड्यूस की थी रॉबर्ट क्लाइव ने बंगाल में, उसका क्या मतलब होता है? तो डुअल गवर्नमेंट का मतलब आप समझिए कि एक टेरिटरी है, उस टेरिटरी में एक नवाब है और उस नवाब को आपने कुछ लिमिटेड राइट्स दे के रखे हैं, वो भी कौन से राइट, आपने पुलिस के राइट, एडमिनिस्ट्रेटिव राइट जो है वो नवाब को दे के रखे हैं कि आपको जनता, जो उस राज्य की जनता है उसका टेक केयर करना है। लेकिन जो दीवानी होती है, जो रेवेन्यू कलेक्ट करने का अधिकार होता है, वो ब्रिटेन की कंपनी के पास होगा। तो ये डुअल गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस करने का काम किसने किया था? रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। दीवानी मतलब रेवेन्यू कलेक्ट करना, और निज़ामत या जो नवाब थे या निज़ामत थी वो क्या थे आपके पुलिस और जुडिशियल फंक्शन, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन उनके द्वारा परफॉर्म किए जाते थे। हालांकि बाद में जो वारेन हेस्टिंग आते हैं वो इस डुअल गवर्नमेंट सिस्टम को ख़त्म करने का काम करते हैं और सारी की सारी जो पावर होती है, चाहे इंटरनल मैटर हो, एक्सटर्नल मैटर हो, दीवानी राइट्स हो, सभी कुछ चीज़ें जो है वो ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में आ जाती हैं। तो याद रखना है कि रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा जो है वो बंगाल में बैटल ऑफ बक्सर के बाद जो है वो डुअल गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस की गई थी और बाद में वारेन हेस्टिंग ने उसको ख़त्म करने का काम किया था। तो आपने अभी तक क्या सीख लिया कि 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी बनती है, फिर वो भारत आती है और भारत में ट्रेड करने आती है, धीरे धीरे रूल करना शुरू कर देती है। और फिर जब प्लासी का बैटल होता है और बक्सर के बैटल के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती है, पावरफुल हो जाते हैं और रॉबर्ट क्लाइव जो है वो डुअल गवर्नमेंट को इंट्रोड्यूस करता है। रॉबर्ट क्लाइव जो होते हैं वो बंगाल के पहले governor होते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होने लगता है, करप्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि दीवानी राइट्स हैं, आप टैक्स वसूल रहे हो और टैक्स आप अपने जेब में रखते जा रहे हो, अपने पॉकेट को भरते जा रहे हो, है ना। और ईस्ट इंडिया कंपनी के पास तो पैसा पहुंच ही नहीं रहा है और ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो BANK करप्सी की कगार पे है। वो बार बार ब्रिटेन की BANK के पास जा रही है और कह रही है हमको लोन दे दो, हम कंपनी कैसे रन करें, हमारे पास पैसे नहीं है, तो हमको लोन दे दो। तो बार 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 कंपनी जो है वो ब्रिटेन के पास जाती है और ब्रिटेन की BANK के पास जाती है और उनसे लोन मांगती है। लेकिन जो एम्प्लॉयज़ हैं या जो गवर्नर्स हैं, जो सर्वेंट्स हैं, वो रिच होते जा रहे हैं क्योंकि उनके पास दीवानी राइट्स है, वो फार्मर से पैसा वसूलते हैं और अपने जेबों में रखते जा रहे हैं। और जब वो इंग्लैंड लौट कर आते हैं तो लोग उनको देखते हैं, यार ये तो कितनी रिच लाइफ को जीते हैं, कितने अच्छे तरीके से जीवन यापन करते हैं, मतलब भारत में अगर आप governor बन गए हो तो आपके पास बहुत पैसा आ जाएगा, ठीक है ना। तो लेकिन कंपनी की तो BANK करप्सी हो रही है, तो यहाँ पे ब्रिटेन की गवर्नमेंट इस ओर ध्यान आकर्षित करती है कि आखिरकार ये माजरा क्या है, क्या चल रहा है कि जो एम्प्लॉयज़ है वो तो रिच हो रहे हैं लेकिन कंपनी BANK करप्ट हो रही है, मतलब बीच में करप्शन बहुत ज़्यादा है। इसलिए यहाँ पे ब्रिटेन की जो पार्लियामेंट है अब वो आगे आती है और कहती है कि नहीं, अब तुम लोगों से नहीं होगा, अब हम जो है हम आपको लोन तो दे रहे हैं लेकिन अब हम रेगुलेट करेंगे, हम यहाँ पे एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बनाएंगे जो कि आपको देखेगा आप किस तरीके से काम कर रहे हो, ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में कैसे काम कर रही है। तो उसको देखने के लिए बेसिकली रेगुलेटिंग एक्ट 1773 आया था। बात समझ में आई? तो कंपनी का जो अधिकार था उसको बनाए रखने के लिए, कंपनी की जो BANK करप्सी चल रही थी और जो करप्शन चल रहा था उनको रेगुलेट करने के लिए, वो सारी चीज़ों को देखने के लिए रेगुलेटिंग एक्ट आता है। और ये कब का समय है? वारेन हेस्टिंग का समय है। तो आइए अब हम बात करना शुरू करते हैं वारेन हेस्टिंग के बारे में। आप लोगों को थोड़ा बहुत बैकग्राउंड का समझ तो आया होगा।
ठीक है। Warren Hastings जो होते हैं रेगुलेटिंग एक्ट के बाद ये भारत के पहले governor general, sorry governor general of Bengal बनते हैं। होता क्या था, ज़रा आप इस बात को समझिए कि पहले तीन प्रेसिडेंसियां हुआ करती थी, मद्रास प्रेसिडेंसी, बंगाल प्रेसिडेंसी और बॉम्बे प्रेसिडेंसी। ठीक है, जो मद्रास प्रेसिडेंसी था उसके गवर्नर ऑफ मद्रास कहलाते थे, बंगाल प्रेसिडेंसी के गवर्नर ऑफ बंगाल कहलाते थे और बॉम्बे प्रेसिडेंसी में गवर्नर ऑफ बॉम्बे थे। लेकिन जब रेगुलेटिंग एक्ट पास होता है तो जो बंगाल का गवर्नर होता है उसको ज़्यादा पावर मिल जाती है, उसकी सुप्रीमेसी बढ़ जाती है और दोनों जो हैं मतलब आपकी बॉम्बे प्रेसिडेंसी और मद्रास प्रेसिडेंसी के ऊपर भी कंट्रोल जो है वो गवर्नर ऑफ बंगाल का आ जाता है। तो गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कहा जाने लगता है। तो पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन होते हैं? Warren Hastings होते हैं। और जो रेगुलेटिंग एक्ट होता है 1773 का, उसके बाद Warren Hastings governor general of Bengal बनते हैं और गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल ही रेगुलेटिंग बॉडी होती है जो मद्रास को और बॉम्बे को भी रेगुलेट करने का काम करती है। मतलब कोई भी बिल अगर आप पास होने हैं तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की परमिशन से ही पास होंगे। बात समझ में आ रही है? तो इसी रेगुलेटिंग एक्ट के बाद गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन बनता है? Warren Hastings बनता है। 1785 तक ये रहते हैं। लेकिन इनके करियर की शुरुआत यहाँ से नहीं होती, काफ़ी पहले से होती है। जब ये भारत आते हैं उस समय वो अठारह, सत्रह अठारह साल के होते हैं और ईस्ट इंडिया कंपनी में कैलकाटा में as a clerk, as a employ वो ज्वाइन करते हैं 1750 में। यहाँ से इनके करियर की शुरुआत होती है और इनकी नज़र पर, इन पर नज़र पड़ती है रॉबर्ट क्लाइव की और वो देखते हैं यार ये बंदा तो अच्छा है, अच्छा खासा काम करता है, तो इनको बंगाल भेज दिया जाता है, मुर्शिदाबाद। कहाँ पे? मुर्शिदाबाद, जो ब्रिटेन, ब्रिटिशर्स के जो आ, कह सकते हैं एम्बेसडर के रूप में वो रहते हैं नवाब के पास। ठीक है, मीर जाफ़र उस समय बंगाल का नवाब होता है और मीर जाफ़र को जब बंगाल के नवाब की तरह इंस्टॉल किया जाता है तो वहाँ पर एक ब्रिटिश रेसिडेंट की तरह या ब्रिटिश एम्बेसडर की तरह Warren Hastings मीर जाफ़र के पास रहते हैं। ठीक है, और उसके बाद उसके बाद जब रॉबर्ट रॉबर्ट क्लाइव चला जाता है और उसके बाद जो Warren Hastings होते हैं उन्हें गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया जाता है। तो इस तरीके से उनके करियर की शुरुआत होती है और उनके समय पे ही, इनके समय पे ही पहला एंग्लो मराठा वॉर होता है और सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर लड़ा जाता है। इनके पीछे की कहानी भी हम थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। और रेगुलेटिंग एक्ट 1773 पास होता है। इसके अलावा Warren Hastings आप देखेंगे, Warren Hastings ने सपोर्ट किया था सर विलियम जॉन्स को और सर विलियम जॉन्स की मदद से एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का फॉर्मेशन हुआ था 1785 में। तो याद रखेंगे एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का फॉर्मेशन 1785 में सर विलियम जॉन्स की मदद से किया गया था। Warren Hastings ने भी इसका, इसमें कंट्रीब्यूट किया था।
ठीक है, इतनी चीज़ें। आइए अब हम थोड़ी सी और बातें करते हैं कि क्या हुआ था जब ये गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बन गए थे। वही कहानी मैंने लिखी है कि when East India Company came to the India it control Bengal through a post name governor of Bengal. तो पहले गवर्नर ऑफ बंगाल कौन थे? रॉबर्ट क्लाइव थे। और दूसरी प्रेसिडेंसियां भी थी बॉम्बे और मद्रास, और उनके अपने अपने गवर्नर थे। लेकिन जब रेगुलेटिंग एक्ट आता है तो उसके पास जो गवर्नर ऑफ बंगाल होता है उसको हम गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल में कन्वर्ट कर देते हैं। और पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो है वो वारेन हेस्टिंग होते हैं। ये बातें हमने यहाँ पे डिस्कस कर ली। और क्या चीज़ें होती हैं रेगुलेटिंग एक्ट से, तो ये क्या करते हैं, सबसे पहली बात तो ये सुप्रीम COURT का फॉर्मेशन करते हैं। हमारे देश में कैलकाटा में 1774 में सुप्रीम COURT का फॉर्मेशन होता है बंगाल में, ठीक है। और इसमें एक आपका चीफ जस्टिस होते हैं और तीन दूसरे जजेस भी होते हैं, तो one plus three is equal to four, ये आपका उस समय का रेशियो होता है। और एलिजा इम्फे जो होती हैं वो सुप्रीम COURT की पहली यहाँ पर चीफ जस्टिस बनाई जाती हैं। तो सुप्रीम COURT का फॉर्मेशन कैलकाटा में किया जाता है वारेन हेस्टिंग के समय। इसके अलावा इन्होंने क्या किया, जो डुअल गवर्नमेंट चल रही थी उस डुअल गवर्नमेंट को ख़त्म करने का काम किया। जो रॉबर्ट क्लाइव ने डायआर्की शुरू की थी ना, उसको ख़त्म करने का काम इन्होंने कर दिया इस रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत। नेक्स्ट है कंट्रोल ओवर इंडियन अफेयर्स। इस एक्ट के बाद पहली बार British cabinet was given to right to exercise control over the Indian affairs. तो इंडियन अफेयर्स पे भी डायरेक्टली कंट्रोल अब जो है ब्रिटेन गवर्नमेंट का हो गया था। और एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए गवर्नर जनरल के साथ चार मेंबर्स की एक काउंसिल बनाई गई थी, है ना, गवर्नर जनरल और चार मेंबर ऑफ काउंसिल। तो ऐसे टोटल पांच लोग जो थे ये काउंसिल बनाई गई थी और ये बंगाल पे एडमिनिस्ट्रेशन करने का काम करते थे, है ना। इन्हें ब्रिटेन काउंसिल ऑफ बंगाल भी आप बोल सकते हैं। और कोई भी डिसीजन पास होता था तो यहाँ पे वोटिंग से होता था और मेजोरिटी वोट मिलने के बाद ही जो है वो डिसीजन पास होता था। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आप फोर मेंबर हैं, तो अगर दो और दो से रिजल्ट आ रहा है तो यहाँ पे टाई की कंडीशन बन जाती है। तो कास्टिंग वोट करने का अधिकार जो था वो गवर्नर जनरल को था। तो इसके कारण वारेन हेस्टिंग को काफ़ी समस्या फेस करनी पड़ी, जिसके कारण काउंसिल के मेंबर अक्सर उनके खिलाफ हो जाया करते थे। अगर दो व्यक्ति वारेन हेस्टिंग के फेवर में है और दो व्यक्ति वारेन हेस्टिंग के खिलाफ है और टाई की कंडीशन है, तो वारेन हेस्टिंग को तो कास्टिंग वोट करना है, तो यहाँ पे मतभेद बहुत ज़्यादा हो रहे थे। तो आप आगे जाके देखेंगे यहाँ पर जो चार मेंबर हैं, ये जो काउंसिल बनाई गई थी ना एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए, यहाँ पे मेंबर की संख्या कम कर दी गई थी, तो वन प्लस थ्री बाद में कर दिया गया था, लेकिन स्टार्टिंग में वन प्लस फोर था, ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो यहाँ पे इंडियन अफेयर्स में कंट्रोल जो है वो ब्रिटेन गवर्नमेंट का हो गया और इसके लिए आपने बंगाल में क्या कर दिया, एक एडमिनिस्ट्रेशन भी बना लिया। इसके अलावा आपने सुप्रीम COURT का फॉर्मेशन भी कर दिया। ठीक है, इतनी चीज़ें। अब आगे की बात करते हैं तो सुप्रीम COURT का फॉर्मेशन हो चुका है। सुप्रीम COURT के फॉर्मेशन के बाद हम यहाँ पे बात कर रहे हैं रोहिल्ला वॉर के बारे में। अब रोहिल्ला वॉर की कहानी थोड़ा सा इस मैप के जरिए समझ के देखिए आप। ये आपका रोहिलखंड का एरिया है और ये आपका अवध का एरिया है, ठीक है ना।
अब यहाँ पे थे मराठास, तो मराठास ने क्या किया, रोहिलखंड पर आक्रमण कर दिया। मराठास ने क्या किया, रोहिलखंड पे हमला कर दिया। तो रोहिलखंड थोड़ा डर गया कि यार हम क्या करें, तो ये किसके पास गया, अवध के नवाब के पास गया और कहा कि आप हमारी मदद करो। तो ऐसे फ्री में मदद तो करेंगे नहीं ना। उन्होंने बोला कि ठीक है, हम आपकी मदद करते हैं, अगर मराठा आप पे हमला करेंगे तो हम आपकी मदद करेंगे, आपको सेना पहुंचाएंगे, बदले में हमको चालीस लाख रुपए चाहिए। बदले में हमको क्या चाहिए, फोर्टी लाख रुपीस चाहिए, चालीस लाख रुपए चाहिए। तो यहाँ पे रोहिलखंड का राजा जो था वो तैयार हो गया, ठीक है हम आपको चालीस लाख रुपए देंगे और मराठा जब आएंगे तो आप हमारी मदद करना। ओके, मैटर क्लोज हो गया। और जब मराठा हमला करने के लिए जा रहे थे तो हमला करने के बाद जब इनके जो पेशवा थे तो रास्ते में ही उन पेशवा की तबीयत खराब हो जाने के कारण मृत्यु हो जाती है, है ना। जो पेशवा होते हैं मराठा के वो मर जाते हैं। तो मराठा जो है वो रोहिल रोहिलखंड पे हमला नहीं करते और रोहिलखंड बच जाता है। लेकिन अवध के नवाब बोलते हैं कि हमारे चालीस लाख रुपए तो दो। तो रोहिलखंड कहता है जब मराठा ने हमला ही नहीं किया तो हम आपको कैसे पैसे दें। तो अवध का नवाब कहता है यार ऐसा तो कुछ नहीं है, हमने तो आपको मदद का आश्वासन दिया था, अगर वो हमला करते तो हम तो देते, हमको तो हम पैसे चाहिए। तो यहाँ पे रोहिलखंड मना कर देता है और रोहिलखंड जब मदद कर, मना कर देता है तो अवध का नवाब नाराज हो जाता है और अवध का नवाब कहता है अब तो हम रोहिलखंड पे हमला करेंगे। तो अवध का नवाब जो है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ मिल जाता है और उनके साथ मिलके कहता है कि चलो हम रोहिलखंड पे हमला करते हैं। तो अवध के नवाब और ईस्ट इंडिया कंपनी मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी दोनों मिलकर रोहिलखंड पे हमला कर देती हैं। इसको ही आप रोहिल्ला वॉर कहते हैं। और ये समय भी वारेन हेस्टिंग का समय होता है, ये समय भी वारेन हेस्टिंग का समय होता है। क्लियर हुआ इतनी चीज़ें? तो अभी तक क्या क्या कहानी हो चुकी है? तो अभी तक जो है governor general of Bengal, governor general of Bengal बन चुके हैं, सुप्रीम COURT का फॉर्मेशन हो चुका है, डुअल गवर्नमेंट के सिस्टम को यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया है, एक एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव जो काउंसिल है उसका फॉर्मेशन किया जा चुका है, इसके अलावा रोहिल्ला वॉर हो चुका है। ठीक है, इतनी चीज़ें अभी तक वारेन हेस्टिंग के समय हो चुकी हैं। अब क्या हो रहा है? अब हो रहा है पहला एंग्लो मराठा वॉर। इसके पीछे के बैकग्राउंड को भी हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिएगा कहानी कुछ इस तरीके से होती है। थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, आप सभी को पता है कि सत्रह सौ इकसठ में, सेवनटीन सिक्सटी वन में तीसरा पानीपत का युद्ध होता है जिसमें मराठाओं की हार होती है, है ना। मराठा हार जाते हैं पानीपत की लड़ाई में और जो पेशवा होते हैं बालाजी, बालाजी राव उस समय पेशवा होते हैं। तो इस लड़ाई में आप देखेंगे तो विश्वास राव हो गए, शमशेर, है ना, और कई जो बड़े-बड़े मराठा लीडर थे उन सबकी जान चली जाती है। और इस लड़ाई के छः महीने बाद जो है पानीपत के बैटल के छः महीने बाद पेशवा बालाजी बाजीराव की भी मृत्यु हो जाती है, मतलब ये भी मर जाते हैं। अब यहाँ पे ऑप्शंस होते हैं कि रघुनाथ राव जो कि अंकल हैं माधव राव के। तो यहाँ पे बोला जाता है कि अब माधव राव अगले पेशवा बनेंगे या रघुनाथ राव पेशवा बनेंगे। तो रघुनाथ राव जो होते हैं वो पेशवा बनना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे माधव राव को पेशवा बना दिया जाता है। तो माधव राव जो हैं वो पेशवा बालाजी बाजीराव के बाद अगले पेशवा बन जाते हैं। और माधव राव जो होते हैं वो बहुत ही शानदार पेशवा होते हैं। जितनी मराठास की पावर गई हुई होती है उसको वापस से रिस्टोर करने का काम करते हैं ये, है ना। माधव राव जो होते हैं अपनी टेरिटरी को वापस लेने का काम भी करते हैं और बहुत ही शानदार अपना एम्पायर बिल्ड करते हैं। और पेशवा जो माधव राव होते हैं उसके उनके समय जो अलग अलग मराठास थे ना, जैसे कि गायकवाड़ थे बड़ौदा के, भोसले थे नागपुर के, सिंधिया थे, होलकर थे, पेशवा थे, तो वो सब मिलकर भी जो है वो इनका सहयोग करते हैं और मराठा एम्पायर को बहुत ही पावरफुल ये लोग एम्पायर बना लेते हैं। लेकिन जो माधव राव होते हैं ट्यूबरक्लोसिस इनको एक बीमारी होती है जिसके बाद वो मर जाते हैं। और माधव राव जी की डेथ के बाद जो है इनका जो एक और भाई होते हैं नारायण राव, वो यहाँ पे पेशवा बनते हैं। तो नारायण राव जो है वो अगले पेशवा बन जाते हैं। अगेन अंकल जी तो रह गए, रघुनाथ राव जी रह गए, इनको अभी भी जो है वो पेशवा बनना है, लेकिन पेशवा बना दिया गया नारायण राव को। और नारायण राव की उम्र उस समय थोड़ी कम होती, पंद्रह सोलह साल के आसपास होते। तो रघुनाथ राव जो होते हैं वो नारायण राव को मरवाने का काम करते हैं और नारायण राव को मार देते हैं। और इतनी बड़ी बड़ी घटनाएं तो ऐसे छुपा के रख नहीं सकते ना, धीरे से ये घटना भी बाहर आ जाती है कि राघोबा ने, रघुनाथ राव ने नारायण राव की मृत्यु कराई है और रघुनाथ राव जो हैं वो पेशवा के पद पे पहुंच गए हैं। ये पेशवा के पद पे पहुंच गए हैं। लेकिन जैसे ही ये बात सामने आती है कि नारायण राव की मृत्यु के पीछे, उनको मरवाने के पीछे राघोबा का हाथ है, तो यहाँ पर उस समय के एक बहुत बड़े लीडर होते हैं जो कि बार काउंसिल का फॉर्मेशन करते हैं, है ना, बार काउंसिल का फॉर्मेशन करते हैं। आइए हम देख लेते हैं नाना फडणवीस। तो ये जो है ये बार काउंसिल बनाते हैं, ये लोग बार काउंसिल बनाते हैं। इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बड़े-बड़े लीडर्स यहाँ पर होते हैं। और जो नारायण राव का बहुत छोटा सा बेटा होता है जिसका नाम होता है सवाई माधव राव, या जिनको माधव राव सेकंड के नाम से भी जाना जाता है। और ये केवल और केवल 40 डेज के होते हैं जब इनको बार काउंसिल के द्वारा अगला पेशवा डिक्लेयर किया जाता है, क्योंकि बहुत छोटे हैं तो बार काउंसिल ही जो होती है वो पूरा एडमिनिस्ट्रेशन संभालने का काम करती है। अब एक है अंकल जी हमारे राघोबा जो कि 40 साल के हो चुके हैं, और एक है ये सवाई माधवराव या माधवराव सेकंड जो केवल 40 दिन के हैं, ये पेशवा बन गए। और रघुनाथ राव को अगेन पेशवा नहीं बनाया गया, नहीं बनने दिया गया। तो बहुत नाराज हो गए, बहुत नाराज हो गए। अब क्या करें नाराज होके, चलो ब्रिटिशर्स के पास जाते हैं, चलो ब्रिटिशर्स के पास जाते हैं, ब्रिटिशर्स से बोलते हैं कि यार हमारी मदद करो, है ना, और हमको पेशवा बनाओ। तो ये चले जाते हैं ब्रिटिशर्स के पास, ठीक है, और ब्रिटिश ब्रिटिशर्स के पास जाके उनको कहते हैं कि आप हमारी मदद करो, आप हमारी पेशवा बनने में मदद करो, ठीक है। और मदद करने के बदले हम आपको जो सालसेत, जो आपका थाने महाराष्ट्र का रीज़न है ना, वो सालसेत और भसीन का रीज़न जो है वो हम आपको देंगे। तो भसीन और सालसेत देने का वादा जो है Raghunath Rao Britain East India Company से करते हैं, ठीक है। इतनी चीज़ें। इसके अलावा सूरत और भरूच डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पे हम आपको रेवेन्यू राइट या दीवानी राइट्स भी आपको प्रोवाइड करेंगे। और ठीक है, तो बदले में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी कहती है कि ठीक है, हम आपको 2500 अपने सोल्जर्स भी प्रोवाइड करेंगे। इस तरीके से रघुनाथ राव और ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में ट्रिटी ऑफ सूरत साइन की जाती है, 1775 की बात होती है, 1775 में। लेकिन आपको मैं बता दूँ कि ये ट्रिटी जो है वो बॉम्बे प्रेसिडेंसी में साइन की गई थी, है ना। ये ट्रिटी जो है वो बॉम्बे प्रेसिडेंसी में साइन की गई थी। और आपको मैंने बताया है जो हमारी मद्रास प्रेसिडेंसी थी और बॉम्बे प्रेसिडेंसी थी वो कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अंदर आती थी। जो आप ट्रिटी साइन कर रहे हो, जो आप बिल पास कर रहे हो, वो किसके पास जाएगा? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के पास जाएगा रेटिफाई होने के लिए, है ना। तो जब ये bill governor general of, governor general of Bengal के पास, मतलब वारेन हेस्टिंग के पास पहुंचता है ट्रिटी ऑफ सूरत के बारे में, तो ये डिनाई कर देते हैं कि हम ऐसी कोई ट्रिटी को नहीं मानते, हम ऐसी कोई ट्रिटी को नहीं मानते, मना कर देते हैं। लेकिन तब तक, तब तक तो कहानी पलट हो चुकी होती है। ब्रिटेन के 2500 सोल्जर्स जो होते हैं वो रघुनाथ राव के पास होते हैं और रघुनाथ, रघु, रघुनाथ राव और मराठास, बचे हुए जो मराठास हैं उनके बीच में फाइट शुरू हो जाती है, उनके बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है। और वारेन हेस्टिंग कहते हैं कि हम इस ट्रिटी को नहीं मानते हैं, आप ब्रिटेन यहाँ पे बॉम्बे प्रेसिडेंसी के governor को वो बोलते हैं कि आप फटाफट तुरंत के तुरंत जो है अपनी बैटल को रोकिए, इस लड़ाई को आप तुरंत रोकिए। और वहाँ पर वो क्या करते हैं, यहाँ पे आप देखिएगा, देखो ये लड़ाई चल रही है, मराठा उस समय जो है हरिपंत फड़के और यहाँ पे रघुनाथ राव और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में ये वॉर चल रही है। लेकिन वारेन हेस्टिंग तुरंत यहाँ बॉम्बे प्रेसिडेंसी के governor को कहते हैं कि इस बैटल को स्टॉप करो, इस बैटल को स्टॉप करो, हम सूरत की ट्रिटी को नहीं मानते। इसके बदले में यहाँ पर वारेन हेस्टिंग, यहाँ पे Warren Hastings friendship treaty sign करते मराठास के साथ और कहते हैं कि हम आपके जो माधवराव सेकेंड हैं उनको ही आपका अगला पेशवा मानते हैं, हम रघुनाथ राव या ऐसे कोई व्यक्ति के साथ नहीं हैं जो मराठा एम्पायर के अगेंस्ट हो, और हमने जितनी भी टेरिटरी को ऑक्यूपाई किया है मराठास की वो भी हम आपको दे देंगे और हम आपसे दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहते हैं। वारेन हेस्टिंग फ्रेंडशिप ट्रिटी करते हैं मराठास के साथ और सूरत की ट्रिटी को मानने से मना कर देते हैं। और यहाँ पे कॉल आप कर्नल देख सकते हैं, कर्नल किटिंग को बोलते हैं कि आप फटाफट से ये बैटल को स्टॉप कीजिए। बात क्लियर है? तो इसको हम बोलते हैं ट्रिटी ऑफ पुरंदर। तो ट्रिटी ऑफ पुरंदर भी वारेन हेस्टिंग ने ही करवाई थी। ट्रिटी ऑफ पुरंदर किसने कराई थी? वारेन हेस्टिंग ने करवाई थी। बात समझ में आ गई इतना, इतनी चीज़ें, ठीक है। अब ट्रिटी ऑफ पुरंदर तो साइन हो गई, लेकिन बाद में जाके इस ट्रिटी ऑफ पुरंदर को ब्रीच कर दिया जाता है, है ना। यहाँ पे ट्रिटी ऑफ पुरंदर को जो है वो ब्रीच कर दिया जाता है और बाद में जो है वो पहला एंग्लो मराठा वॉर हो जाता है। और जिसके बाद फिर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सालबाई की संधि की जाती है। कौन सी संधि होती है? सालबाई की ट्रिटी साइन की जाती है, ठीक है।
बात क्लियर हो रही है? तो सालबाई की ट्रिटी, यहाँ तक हमारी कहानी क्लियर हुई। नेक्स्ट बात करते हैं, अब देखिए अब क्या होगा और क्या करवाया। तो यहाँ पे देखिए सुप्रीम COURT की स्थापना करा दी है वारेन हेस्टिंग ने, ठीक है। Foundation of Asiatic Society of Bengal हो गया है विलियम जोन्स की मदद से 1784 में। इसके अलावा इन्होंने भगवत गीता को इंग्लिश में ट्रांसलेट कराने का काम किया था और ये जो ट्रांसलेशन किया था वो चार्ल्स विल्किंस ने किया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वारेन हेस्टिंग के समय ही भगवत गीता को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया था और ये ट्रांसलेशन जो है वो चार्ल्स विल्किन ने किया था। और फिर इन्होंने क्या किया, अब दीवानी राइट्स तो हैं, है ना, जो एक कलेक्टर की बात करते हैं, कलेक्टर का मतलब होता है जो रेवेन्यू कलेक्ट करता है। तो जो कलेक्टर की पोस्ट होती है ना, रेवेन्यू कलेक्ट करना, वो पोस्ट क्रिएट करने का काम भी वारेन हेस्टिंग ने ही किया था। और इन्होंने जो है अपनी कैपिटल को, अपने जो ट्रेजरी थी उसको भी मुर्शिदाबाद से कैलकाटा ट्रांसफ़र करके बंगाल की कैपिटल कैलकाटा को बनाया था। तो ट्रांसफ़र ऑफ ट्रेजरी, ट्रेजरी का जो ट्रांसफ़र है वो मुर्शिदाबाद से कैलकाटा करने का काम भी वारेन हेस्टिंग ने ही किया था। इतनी चीज़ें क्लियर है। अब यहाँ पे मैं बता चुकी हूँ कि उन्होंने डुअल सिस्टम को ख़त्म करने का काम कर दिया था। अब दीवानी राइट्स और निज़ामत दोनों ही जो है वो ब्रिटेन गवर्नमेंट के पास थी। ब्रिटेन गवर्नमेंट इंटरनल अफेयर्स में भी इन्वॉल्व होना शुरू हो गई थी। इसके अलावा जो नवाब थे उनको जो बत्तीस लाख रुपए, thirty two lakh rupees allowances दिया जाता था, उसको भी रिड्यूस करके सिक्सटीन लाख पर लाके खड़ा कर दिया था। ठीक है, अब इन्होंने क्या रेवेन्यू रिफॉर्म किया, तो इन्होंने रेवेन्यू को कलेक्ट करने के लिए बोर्ड ऑफ रेवेन्यू सेटअप किया था कैलकाटा में, और जो ट्रेजरी थी उसको भी मुर्शिदाबाद से कैलकाटा शिफ्ट करने का काम कर दिया था, और कैलकाटा को जो है वो बंगाल की कैपिटल भी बना दिया गया था। बात क्लियर है? तो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बनाया कलेक्शन करने के लिए, टैक्स वसूलने के लिए। British collector was were appointed for each district and the accountant general was also appointed. तो हर एक जिले में, हर एक जिले में टैक्स को वसूल करने के लिए ब्रिटिश कलेक्टर अपॉइंट किए जाते थे। ठीक है, ये रेवेन्यू रिफॉर्म था। इसके अलावा जो अनरीजनेबल टैक्सेस लगते थे, तो टैक्सेस को कम किया था, जिससे किसानों पे बर्डन कम पड़े और अशांति जो है, फेमाइन आया हुआ है, भुखमरी पड़ी हुई है, और ऐसा बताया जाता है कि जो फेमाइन आया हुआ था वेस्ट बंगाल में, तो वन थर्ड पॉपुलेशन जो है वो वहाँ की ख़त्म हो गई थी, मर गए थे सारे लोग। तो जो एक्स्ट्रा अनरीजनेबल टैक्सेस थे, है ना, उनको रिड्यूस करने का काम इन्होंने किया। इसके अलावा जो शाह आलम थे उनको जो ट्रिब्यूट दिया जाता था पच्चीस लाख रुपए का, मतलब जो पेंशन आप बोल सकते हैं, उसको ख़त्म कर दिया इन्होंने, इसको ख़त्म करने का काम किया। District of Kara and Allahabad were taken from the Shah Alam and sold to the Sirajuddaula for thirty lakhs. इन्होंने कारा और इलाहाबाद का जो एरिया है वो शाह आलम से लिया और उसको शाह, शाहजुद्दौला को तीस लाख रुपए में बेचने का काम किया। सर्वेंट्स को, जो कंपनी के सर्वेंट को जो बहुत ज़्यादा अमाउंट में पेंशन मिलती थी, उस पेंशन को रिड्यूस करने का काम किया। इसके अलावा इन्होंने करेंसी को इम्प्रूव करने का काम किया। करेंसी को इम्प्रूव करने से क्या मतलब है, करेंसी देखो मुगल मुगल्स की करेंसी भी चलती थी, बंगाल के नवाब की करेंसी भी चलती थी, और तब तक इन्होंने भी अपनी टकसालें खोल ली थी, और ब्रिटिश की जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उनकी भी करेंसी चलती थी। इतनी अलग वैरायटी ऑफ करेंसी है तो क्यों ना इसको एक यूनिफिकेशन किया जाए, है ना। तो करेंसी को इम्प्रूव करने का काम भी वारेन हेस्टिंग ने किया था। इन्होंने संन्यासी रिवॉल्ट को, संन्यासी रिवॉल्ट को सप्रेस करने का काम, संन्यासी रिवॉल्ट को ख़त्म बंद करने का काम किया था। इन्होंने पुलिस जो थी कैलकाटा की उसको इम्प्रूव करने का काम किया और जो मैरिजेस पे टैक्स लगते थे उस टैक्स को हटाने का काम भी वारेन हेस्टिंग ने किया था। अब इन्होंने जुडिशियल में क्या-क्या रिफॉर्म किए तो देखिए, इन्होंने पहले तो चीज़ जो ज़मींदार थे, तो ज़मींदार के पास जो जुडिशियल पावर थी ना उसको इन्होंने ख़त्म कर दिया कि आपकी कोई भी प्रॉब्लम्स होती तो आप ज़मींदार नहीं है कि जजमेंट दे देगा कि तुमको ये फ़ाइन है, तुमको वो सज़ा है, नहीं। ज़मींदारों के पास जो जुडिशियल पावर थी उसको ख़त्म किया, आपके जो मामले हैं वो उसके लिए हम सिविल और क्रिमिनल कोर्ट्स बनाएंगे। तो यहाँ पे सिविल COURT और क्रिमिनल कोर्ट्स को बनाया गया था। सिविल COURT में आपको दीवानी जो भी मामले होते थे ज़मीन से लेके या टैक्सेस से लेके, वो सब सिविल मामले यहाँ पे सुने जाते थे। इसके अलावा अगर कोई भी व्यक्ति सिविल और क्रिमिनल कोर्ट्स के जो भी जजमेंट आए हैं उससे अगर वो खुश नहीं है तो उसके लिए एक अपीलेट COURT भी बनाया गया था, आप वहाँ जाके भी अपील कर सकते हैं। तो एक इन्होंने अपीलेट COURT बनाने का काम भी किया था, ठीक है। इसके अलावा वहाँ पर क्या था, बहुत सारे मुस्लिम्स भी हैं, हिंदू भी हैं। अब उनके लिए कैसे कानून हो, उनकी शादी कैसे हो, विवाह कैसे हो, और अगर उन्होंने कोई क्राइम किया तो सज़ा कैसे दे, तो पंडितों को बुलाया उन्होंने और हिंदू जो बिल है वो तैयार किया और उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। वैसे इन्होंने मुस्लिम्स के लिए भी लॉ बनाने का काम किया था, जिससे शासन व्यवस्था जो है, एडमिनिस्ट्रेशन प्रॉपर तरीके से चलता रहा। ये सारे काम वारेन हेस्टिंग ने किए थे। अब ट्रेड को रेगुलेट करने के लिए उन्होंने सबसे पहले जो दस्तक सिस्टम था, फर्रुख सैयर का फरमान याद है ना, मैग्ना कार्टा जिसे हम बोलते हैं, तो फर्रुख सैयर का जो फरमान था दस्तक, उसको यहाँ पे उन्होंने ख़त्म करने का बात किया, क्योंकि दस्तक का उपयोग जो British, British ईस्ट इंडिया कंपनी के जो गवर्नर्स थे या फिर जो सर्वेंट्स थे, जो अधिकारी थे, वो बहुत गलत तरीके से उपयोग करते थे। तो दस्तक का जो है वो ख़त्म, इसको मिसयूज़ को ख़त्म करने के लिए दस्तक सिस्टम को ख़त्म कर दिया इन्होंने। और इन्होंने कहा कि यूनिफॉर्म टैरिफ, मतलब चाहे वो इंडियन गुड्स हो या फॉरेन गुड्स हो, सभी पे यूनिफॉर्म टैरिफ या यूनिफॉर्म टैक्स लगेगा 2.5% का, ये बात इन्होंने किया। और यहाँ पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो अपने अधिकारी जो थे ना, वो अपने प्राइवेट ट्रेड भी करना शुरू कर दिए थे, मतलब हम साइड बिजनेस भी करेंगे, कंपनी तो चलाएंगे ही, हम साइड बिजनेस भी करेंगे और अपनी जेबों को भी भरेंगे। तो उस प्राइवेट ट्रेड को ख़त्म करने का काम भी जो है वो वारेन हेस्टिंग ने किया था, ठीक है। अब इन्होंने रेवेन्यू रिफॉर्म के लिए, जैसे कि मैंने कहा कि एक रेवेन्यू ऑफिसर बनाया था, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बनाया था, ट्रेजरी को मुर्शिदाबाद से कैलकाटा ट्रांसफ़र करने का काम भी किया था। इन्होंने जो है वो लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट के लिए 5 ईयर प्लान को इंट्रोड्यूस किया था। इसमें क्या किया जाता था, जो ज़मींदार थे ना, उनको बोला जाता था कि आप ये ज़मीन है, आप इसके लिए बिड कीजिए, बिडिंग कीजिए, और जो ज़्यादा बिडिंग करता था उसको 5 साल के लिए लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करने का अधिकार दिया जाता था।
लेकिन यहाँ पे मनमाही, मनमानी तरीके से जो है वो जो ज़मींदार थे वो टैक्स वसूलने का काम कर रहे थे, वो अपनी जेब में भर रहे थे, उतना फ़ायदा जो है ब्रिटेन गवर्नमेंट को नहीं हो रहा था। तो बाद में जाके इस 5 ईयर लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट को 1 ईयर लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट में कन्वर्ट कर दिया था और बेसिस ऑफ हाईएस्ट बिडिंग पे ये जो कॉन्ट्रैक्ट है दिए जाते थे। जैसे आज भी हमारे देश में कॉन्ट्रैक्ट से सड़क बनाना है तो उसके लिए आपका बिडिंग होता था, है ना, तो जो बिड ज़्यादा करता है उसको सड़क बनाने का अधिकार देते हैं। वैसे यहाँ पे भी बिडिंग होती थी, तो ज़्यादा बिड करता था उसको ज़मीन पे टैक्स वसूलने का अधिकार दिया जाता। तो पहले ये 5 ईयर लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट था, उसको बाद में जाके 1 ईयर लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट में कन्वर्ट कर दिया गया था। तो ये सारी चीज़ें हुई। इसके बाद पिट्स इंडिया एक्ट 1784 भी वारेन हेस्टिंग के समय ही पास हुआ था। अब इसमें क्या किया गया, इसमें इन्होंने कहा कि देखिएगा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी तो भारत में है, अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर एक बॉडी होनी चाहिए जो ब्रिटिश गवर्नमेंट को रेगुलेट करे और जो भारत है, भारत का एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलेगा उसके लिए एक सेपरेट बॉडी होनी चाहिए। तो यहाँ पे दो बॉडी इंट्रोड्यूस की गई थी, एक तो पहले से थी बोर्ड ऑफ कंट्रोल और दूसरी है COURT ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है ना। तो board of controls and court of directors यहाँ पे तैयार किए गए थे, ठीक है। एक तरीके से डुअल कंट्रोल सिस्टम यहाँ पे सेटअप किया गया था COURT ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल की मदद से। इसके अलावा जितना टेरिटरी कंपनी का था, कंपनी ने जहाँ जहाँ कब्जा किया रखा था या भारत के जिन जिन एरियाज में कंपनी का कब्जा था, उसे हमने ब्रिटिश आधिपत्य भारत, है ना, ब्रिटिश पोजीशन पहली बार इस, इस तरीके से हमने उस टेरिटरी को डिक्लेयर करने का काम किया था। अब यहाँ पे जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल थे वो कंपनी के सिविल, मिलिट्री और रेवेन्यू अफेयर्स को हैंडल करने का काम करते थे। इसमें एक चांसलर ऑफ एक्सचेकर था जिसको आप ट्रेजरी डिपार्टमेंट या फाइनेंस मिनिस्टर बोल सकते हैं, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट था और 4 मेंबर थे जो आपके प्रीवी काउंसिल के 4 मेंबर थे जो डायरेक्टली अपॉइंट, अपॉइंट किए जाते थे क्राउन से। तो क्राउन एक तरीके से रेगुलेट करना शुरू कर रही है अब कंपनी के ऊपर, ठीक है। और इम्पॉर्टेंट जो पॉलिटिकल मैटर, मैटर्स होते थे उसके लिए एक अलग से बॉडी बनाई गई थी जिसको आपने कहा है COURT ऑफ डायरेक्टर। और COURT ऑफ डायरेक्टर में 3 डायरेक्टर, एक कमेटी थी जो कि 3 डायरेक्टर से मिलकर बनी हुई थी, ठीक है। इतनी चीज़ें, तो ये सारी बातें यहाँ पे की गई। इसके अलावा governor general and command in chief, the council of the governor general was reduce to 3 member. तो 1+4 था, मैंने बताया था आपको, इसको रिड्यूस करके 1+3 कर दिया गया था। इतनी सारी चीज़ें जो है इस दौर में की गई थी। तो पिट्स इंडिया एक्ट 1784 भी वारेन हेस्टिंग के समय आया था, ठीक है। वारेन हेस्टिंग के समय जो है वो सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर भी कंडक्ट हुआ था। तो ये सारी घटनाएं जो है वो वारेन हेस्टिंग के समय हुई थी। अब जब वारेन हेस्टिंग जो है अपना टेन्योर ख़त्म करने के बाद 1785 के बाद जो है वो वापस जाते हैं इंग्लैंड में, ठीक है। और जब वो वहाँ पे जाते तो उन पे इम्पीचमेंट, वहाँ की जो पार्लियामेंट है उन पे मिसमैनेजमेंट के, पर्सनल करप्शन के और बोला जाता है कि जो भारत में इस समय वॉर हुई है, चाहे वो एंग्लो मराठा वॉर हो या फिर एंग्लो मैसूर वॉर हो, उसके पीछे आपका हाथ है, आपने सही तरीके से डील नहीं किया, आप, आप उनके इंटरनल मैटर्स में क्यों इन्वॉल्व हुए, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो वारेन हेस्टिंग्स पे कई सारे चार्जेस लगाए गए थे मिसमैनेजमेंट के और पर्सनल करप्शन के, और उनके ऊपर इम्पीचमेंट कंडक्ट कराया गया था 1787 से 1795 तक। तो लगभग 7 ईयर उनकी पेशी होती रही पार-, पार्लियामेंट पे। और एडमंड बुर्के जो थे उन्होंने वारेन हेस्टिंग इम्पीचमेंट को लीड करने का काम किया था, लेकिन उसके बाद वो नॉट गिल्टी पाए गए। क्लियर है इतनी चीज़ें, मैटर क्लियर? तो ये थी वारेन हेस्टिंग की कहानी, जो कि हमारे भारत के पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे। ओके, तो आई थिंक आपको सारा मैटर यहाँ पे समझ में आया होगा अबाउट द वारेन हेस्टिंग। इसके बाद हम लॉर्ड कॉर्नवालिस या फिर दूसरे किसी जनरल, गवर्नर जनरल के बारे में डिस्कशन करेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। I hope you enjoy it. Take care and bye bye.